दोस्तों भशपूरी से लेकर हिंदी इंडरस्टी तक अपना नाम बनाने वाली मुना लिसा आज किसी पहचान की महताज नहीं है और आज यह हैं इंटर्टेन्वेंट इंडरस्टी का सबसे बड़ा नाम में से एक बन चुकी है जिस कारण सोसल मीडिया पर आए दिन लोग यह जानना चाहते हैं कि अभी इनके पास कुल समपत्ति कितना है तो गाज एसे में आपका प्यारा दोस्त और होस्त रोकी सीनेटी भी एक बार फिर से हजीर है एक और बेहतरीन अपिसोड के साथ जिसमें हम मोना लिशा के कुल समपत्ति को देखने वाले हैं और यह अभी एक भच्पूरी फिल्म और एक सिरियल अपिसोड करने का कितना पैसा लेती है उसके बारे में भी बताने वाले हैं तो प्लीज आप इसी वीडियो को अंतक जरूर देखना और अगर वीडियो थोड़ा भी पसंद आये तो प्लीज इसे लाइक करने में कोई कंजूसी न करना तो आए बिना टाइम वेश्ट करते हुए सुरू करते हैं वेल दोस्तो सबसे पहले आगर जाने इनके सुरूवाती जिवनी के बार में तो दोस्त मैं आपको बता दू कि मुना लिसा का असली नाम अंतरा भी स्वास है और इनका जन्प कुलकत्ता में हुआ था जो इनका होम टाउन भी है वेल आपको बता दे कि इनोंने अपनी पढ़ाई लिखाई कुलकत्ता से ही पुरक्या है और बंगाली परवार की मुना लिसा ने उर्या म्यूजिक वीडियो से अपना केरियर के सुरूआत करी थी दोस्तों इसके साथ ही हम आपको यह भी बता दे कि फिल्मों में आने से पहले मुना लिसा कुलकत्ता की एक कंपनी में वेटर के तोर पर काम करती थी और भुजपुरी सिनावा में साल 2008 में मुना लिसा ने भोले संकर नाम की फिल्म से डेबुक किया था और अब यह तक्रिबन 50 से ज़्यादा भुजपुरी फिल्मों में काम कर चुकी है वेल आपको बता दू कि मुना लिसा ने भुजपुरी के सबसे बड़े मेल एस्टार के साथ भी काम किया है लेकिन पवंसी के साथ इनके जोरी को काफ़ी सरा हा जाता है तो चलिए दोस्त आप बिना टाइम वेश्ट करते हुए बात करें इनके खुल संपत्ती के बारे में तो इंटरनेट पर अपलोड कुछ रिपोर्ट के मुताबिक मैं आपको बता दू कि अभी मुनाली से तक्रिबन 18 से 20 करोड संपत्ती के मालकीन है जिसमें इनके लगजरी कार और घर भी सामिल है वेल अगर वहीं बात करें इनके भुचपुरी फिल्म बनाने के चार्ज के बारे में तो हम आपको बताद कि अभी यह एक भुचपुरी फिल्म बनाने का लगवाग 10 से 15 लाक रुपे लेती है और हिंदी सीरियल में एक फिल्म करने का तकरिवन 50 से 1 लाक रुपे तक लेती है तो चलिए दोस्त आज के लिए इतना ही हुप करता हूँ ये वीडियो आपको काफी पसंद आया होगा अगर आप और भी इस तरह की वीडियो देखना पसंद करते हैं तो जल्द से कर लिजे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करने में कोई कंजूसी नहीं बात बाकि इस वीडियो का अपने यहां तक देखा इसलिए तैलिल से धन्यमाद